हाई फ्रेंड्स हुँच वक्षे सोनी अने स्वाग्या छे तामारू एपक्स अकेड़ी मा आशा चेके तम्हें मस्त तसो जबर्दस तसो ने तमारू जी वांचन छे यी बहुँच सारी रीत चाली रहुआ से प्रेंड्स आजे एक नवा लेक्चर साथे आपणि आई गया छे जेनु नाम तो चे रासानिक गतिकी फसी opened प्रथम कम नी प्रक्रिया ना संकलित वेक समीकरण तथा अर्ध आईश्य समय ना समीकरण मेढ गया छे अने एना रिलेटेड एक्जामपल पन आपने जोई गया जो तम्हें फर्स्ट वार मतला पहली वार जो मारो वीडियो जोई रहा छो तो हुँ तमने एक रिक्वेस्ट क प्रथम क्रम नी और सुन्यक्रम नी प्रक्रिया ना एक्जामपल दाखला इक्या रही गया छे यह पहलए चर्चा करईशू आणने पच्ची जोई शो कि जे राशानिक प्रक्रिया रिक शे केवेग संकड़ा कात्ट हो था कॉलिजन थियरी विशे डिस्क्रिशन करीशू और चैप्टर अंत करीशू ओके तो चलो फ्रेंट्स फटा बट स्टार्ट कर दिये तो पहला आपणी एक्जांपल जोई शू प्र्थम क्रम नी प्रक्रिया ना वेत्र नं एक्जांपल ό squeezed पार्ट मां जोईली दोलौ हवे बिजा पार्टा मा प्रथम क्रम नी प्रक्रिया ना एक्जांपल दिजeye अपणीशरू आत करिए जो स्क्रीन उपर जो जो शुक्या चे नीचे नी प्रथम क्रमनी प्रक्रिया माटे N2O5 नी सांधरता 388 केल्विन तापमा ने 1.24 गुणया 10 नी माइनस मेगाद मुल लीटर इन्वर्स छे अपने लाश्ट टाइम जो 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 હવે સું કે શરુવાતમાન એન્ટો ફાઈની સાંદ્રતા 1.24 ગુણ 10 ની માઈનીસ બએનીસ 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 1.24 ગુણ 10 ની માઈનસ બએનીસ બએને માનુસ ધ થાશે અને t2 મટ્લગ કોઈ બિજા અલગ અલગ સમઈ प्रक्रियक नी सांद्रता जो अलग-अलग आपनने आपेली होए, मतले T1 समय, R1 और T2 समय, R2 आपनने आपेला होए, तो आपने वे गचरां केविर्थे शोधी शक्किये, ए आपने जोईसु, एनू सुत्र पेला तार्वी सु, और एना पछी आएक्जांपल गणी सु, तो अत्यार हुआने रिमू करदाऊचु, और कया सुत्र नों आपने उप्योग करिशु ते सुत्र पेला तार्वी दाऊचु, और एना पछी आएक्जांपल आपने गणीए, चलो, जो प्रथमक्रमनी प्रक्रिया माटे संकलित वेग समीकरण फ्रेंस तमने खबर छे, समय प्रक्रियक नी सांध्रता शोद्तो हो, तो आईयां हुँ T1 करदेशु, स्क्रीन उपर जोजो, और प्रक्रियक नी सांध्रता ने हुँ R1 कर देशु, और यहां R0 सुवह चे शरूआतनी सांध्रता, मुझो T2 समय संकलित वेग समीकरण लगतो हो, तो याने लखा से R2 इस इक्वल टू एलन आर जीरो माइनस के टीटू ओके आचे टीवन समय संकलित वेक समीकरन आचे टीटू समय संकलित वेक समीकरन अवे समीकरन एक माधी समीकरन बैने हुँ बाद करो समीकरन एक माधी समीकरन बैने बाद करिये तो आर वन माइनस आर टू थसे एलन आर टू थ अभ्यक्र अवил समीकर अधि हमे बाद करवाश मतलब अधसे पलस उपण उपार से माइनस मतलब माइनस KT1 प्लग प्लस TO train मैनस करवाने यह माइनस माइनस수록 तो Ici जासे ना सु थाई जाए चे माइनस आतो आपने लोप नीरित खबर चे अलिमिनेशन के वर्थे करिए चे अपने खबर चे लोग माँ जो बाद बाकी होए तो सु थाई भागा कार मतलब हुँ लखू एल एन आर वन डिवाइड बाई आर टू इस इक्वल टू जो केने हुँ बार निकार दो केने बार निकार दो तो सु थासे टीटू माइनस टीवन थाई जासे टीटू माइनस टीवन अने ध्यान आप जो आ समीकरन उपर लखू छू अने जो टीटू माइनस टीवन ने भागी दो आबाजू तो वे गचरांग नों फ लोग नो बेज मतलब आधार E होए त्यारे अने LN क्या वाए लोग बेज E क्या वाए एन्ने क्या वाए LN अने आने जो मारे लोग बेज 10 मां कन्वर्ट करो वाचे सो करिए 2.303 लोग बेज 10 आउँ आपले लगता होई चे तो जो जो ध्यान आप जो स्क्रीन उपर सुत्रसुत असे के बराबर 2.303 डिवाइड बाई T2 माइनस T1 लोग बेज 10 आरवन बागया आरटो आपड़े आ सम्मी करणनो उपयोग करीशू आ एक्जाम्पल गणवा माटे द्यानती जोईलो वीडियो पॉज करें एक वार नोटडाउन करदो कारांके हुँ आने निकार दवचु रिमू करूचु बराबर आपड़े आपड़े एक्जाम्पल गणीशू हजो तीवन बराबर शुन्य समय आपणने प्रक्रियक नी सांद्रता आरवन मले छे इटली मले छे आरवन सांद्रता छे एक पॉइंट चोवीस गुन्या दस्तनी माइनस बे गात मोल लिटर इन्वर्स अने टीटू बराबर मतलब साइट मिनिट पछी आपणने प्रक्रियक नी सांद्रता सु मले छे प्रक्रियक नी सांद्रता छे 0.2 गुन्या दस्तनी माइनस बे गात में आवे आ बद्धी वेल्यू मारे शोदुवानों छे वेग अचलांक आ बद्धी किम्मत हुँ आ समीक करणमा मुंकी दो तो जू असू तसे वेग अचलांक के बराबर 2.303 भाग्या T2 माइनस T1 लोग बेज 10 आरवन भाग्या आरटू थसे is equal to 2.303 भाग्या T2 केटला छे साइट T1 छे 0 लोग बेज 10 आरवन केटला छे 1.24 गुन्या दस्तनी माइनस बे गात भाग्या 0.2 गुन्या दस्तनी माइनस बे गात तो आपनने final answer मर से जो असू थसे 2.303 भाग्या साइट लोग आरट 10 आरवन भाग्या 2 कर थे जासे अई यहां 12.4 भाग्या 2 थसे यहले 6.2 थसे तो थसे लोग 6.2 अवे लोग 6.2 नी किम्मद शो दी सू अने गुन्या बेज पोइंट 303 करी सू भाग्या साइट करी सू य आपनने फ्रेंड्स answer मर से 445 सेकंड इन्वर्स आओ आपनने कई answer मरें छे खबर पड़ी गई जयारे अलग-अलग समय दर्मियान अलग-अलग सांध्रत आपेली होए तो आपड़े वे गचलांग केविरते शोधिये छिए ए मैं आपड़े जो इकाड़े आपने जो इसू पन वास्तमाई द्वितियक के तुरुतियक्रमनी प्रक्रिया ना होए पन प्रथमक्रमनी प्रक्रिया होए तो याने आपड़े शू कहिशू आबासी प्रथमक्रमनी प्रक्रिया कहिशू खबर पड़ी गई ने हवे आपड़े आनो एक एक्जांबल जो इसू अन समझी श थ्याँओ आफाइल एसी अद्टेत्नु ज्टवी बाटनु फॉर्मिया लखू तो इथाईल एसिटेट कौने क्या वासे CH3COOC2H5 जड़ विबाजन करवानों छे मतलब H2O पाणी नो उमेरों पाणी नो उपयोग करी सु अने आपणने इथाईल एसिटेट नो विबाजन थाईने आपणने सु मरसे Acetic Acid CH3COOH वद्ता इथेनोल मरसे C2H5OH जो तमी प्रक्रिया जोसोते तमने सु लागे छे जुओ अने एक मोल एथाईल एसिटेट एक मोल H2O साथे सहयों जाएने एक मोल Acetic Acid ना जिटला मोल हसे एटला मोल H2O साथे संक्रा से अने एटला आज मोल मतला बद्दा ना मोल नी संक्या सु छे यां सर्खी छे बड़ाब तो कईू छे ती बड़ाबर शुन्य समय सु कईू छे ती बड़ाबर मतला शरू आत्मा इथाईल एसिटेट नू केटलू प्रमाण आपणी जोडे छे स्क्रियूनू पर जो जो इथाईल एसिटेट केटलू छे 0.01 मोल बहुँ ओछी मात्रा छे 0.01 मोल अने पाणी केटल प्रमाण माँ छे 10 मोल भले पाणी नू प्रमाण बहु वधारे छे पण याद राखानू इथाईल एसिटेट ना 0.01 मोल साथे पाणी ना केटला मोल सहिए जासे 0.01 मोल अपन्ने मर से लियर थाईग्यू अइया इथाईल एसिटेट ना 0.01 मोल वप्राई गया मतलब इथाईल एसिटेट ना केटला मोल वध्या 0 मोल खवर पड़ी के नहीं इथाईल एसिटेट ना केटला मोल वध्या 0 मोल वध्या पाणी ना 0.01 मोल वप्राई तो पाणी ना केटला मोल वचे छे 9.99 मोल मतलब 9.91 मोल H2O वध्या छे पानी नी सांद्रता मां बहु फेरफार थयो क्यवाए नई पन इथाइल एसिटेट नी बधी सांद्रता वप्रई गई छे एनी सांद्रता जीरो थाई गई छे मतलब यहु क्यवाए के आज ये इथाइल एसिटेट नी जड़ विभाजन नी प्रक्रिया छे ए मात्र इथाइल एसिटेट नी सांद्रता साथेच संकड़ायल छे पानी नी सांद्रता साथे आने कोई मतलब छे नई कारण के पानी नी सांद्रता एटली बदलाती नथी 0.01 ओची थाई जाचे, मतर 9.91 एटले ये लगबग 10 मोल जेटलीज क्यावाई खबर पड़ी गए ने, एटले ये हुँ क्यावाई के भले ये बे प्रक्रिया को अता इथाईलेसिटेट अने पाणी, पन मात्र आमा इथाईलेसिटेट नीच सांदरता वपराई छे एटला माते आ प्रक्रिया प्रथम क्रमनी थसे, देखीरी ते दिवतिय क्रमनी लागया छे, पन प्रक्रिया सु थसे, प्रथम क्रमनी खबर पड़ी गई? जुओ, प्रक्रिया थाय छे, ते दर्मियान पानी नी सांदरता खास बड़लाती न थी, आथी या प्रक्रिया प्रथम क्रमनी छे, अने आवी प्रक्रिया ने आपड़े सु कईये छे, आभासी प्रथम क्रमनी प्रक्रिया कईये छे, लियार छे? तो हवे हुँ तमने एक सिंपल सिधी वस्तु कई दो, कि ज्यारे बे प्रक्रियों को भेगा मरता होए, प्रक्रियक एक अने प्रक्रियक बे, अने बेमा थी कोई एक प्रक्रियक नी सांदरता बहुज ओची होए, अने बिजा नी सांदरता बहुज वधारे होए, तो एवी प प्रक्रिया ने आपड़े शू कहिशू आभासी प्रथम क्रम नी प्रक्रिया कहिशू क्लियर एक बीजो एक्जाम्पल आपए खाननू व्यूत क्रमन ए आभासी प्रथम क्रमनी प्रक्रिया छे अवे खाननू व्यूत क्रमन सु थाये छे मतले खाननू जड़ विबाजन खान वति बिम्बी सम घटको छे ओके एनांशियो मर एने केवाई खबर पड़ी गई आमा खांडना व्यूत्क्रामान जे खांडनी सांधरता चे बहुझ जोची आसे पानी सांधरता बहुझ वधार आसे मत्या प्रक्रिया दर्मियां पानी सांधरता मा कोई फेरफार थतो न थी म खानने सांध्रिता 0 थई जाये चे अटला माटेज आने शू कहिशू आबासी प्रतामक्रमनी प्रक्रिया कॉने पहाइ हबאर पड़ीवाइं हमें एक अपने एक खें 1.15 गुन्या दस नी माइनस 3 गाच सेकंड इन्वर्स बराबर छें आपने प्रतम क्रमनी प्रक्रिया ने प्रत्म क्रमनी प्रक्रिया माटे आपने वे गचरांग नों सुत्र लखी सुत्र सू लखा से 2.303 भागया T log 2.10 R0 भागया R अच्छा 2.303 आपने सोध्वानों सुचे समाई सोध्वानों चै 2.303 भागया वे गचरांग ने डिवाइड कर दिये T ने आबाजु लाई दिये log R0 भागया सुधही जासे R अच्छा अवे सु करिये जो 2.303 भागया केनी किम्मत केटली छे केनी किम्मत छे 1.15 गुन्या 10 नी माइनस 3 गात सरस लोग R0 है चुँ आई R0 मतलब शरुआतनी सांदरता सु आपीचे 5 ग्राम आपया सु आपयाचे आपनने 5 ग्राम अने सांदरता हमीश शामा होई छे Molarity मा अवे Molarity शोधाय छे के विरते Molarity बराबर द्राव्याना मोल भागया कद होई छे अवे द्राव्याना मोल मतलब सु थाए आपेलू दढ भागया एनू आन्विय दढ अने डिवाइड बाए एनू वाल्यूम मतलब कद कम्रीट छे जो आपेलू दर तो 5 ग्राम छे अन्य मोलर दर तो बन्यानू समाना से 5 ग्राम माती 3 ग्राम थाए छे कोई एक प्रक्रियक छे ए यह 5 ग्राम माती 3 ग्राम मतलब यहनू वजन इटलू गटी जाए चे मोलर दर से मज आए तो मोलर दर तो आपड़े से मज यहां राखी चेंशे अन्य कद पण आमा से मज छे बरावाँ चे तो जू आई यह लखिये 5 बागया मोलर दर भागया एनू कद औरडिवाइड वा लखा से सु ती बराबर 2.303 भागया 1.15 गुणया 10 नी माइनस 3 गात लोग 5 भागया 3 तू लखा से लोग 5 भागया 3 अन्य जो आनू सिंप्लिपीकेशन मतलब साधुरूप आपू तो मने आंसर मड़ से 445 सेकंड मतलब यह केवाए के 445 सेकंड पछी जी प्रक्रियक छे ये 5 5 ग्राम माथी 3 ग्राम थैहें सांदर ता 5 ग्राम माथी 3 घ्रेवाई जैसे घंप्लीट थैक्यों आएकदम सिंपल एकजांपल हतो है मात्र हमां सुत्रज दाखल करवानू हतो हब फिजय एक ग्जयांपल जोई है सु कहा चे SO2 CL2 ने तेना प्रारंबिक जत्था माती विग ती औफ बन बाय टू के टलो थशे साइट मिंट थशे जो विजटम प्रथम क्रमनी प्रक्रिया अभड़े कैणने क्या प्रथम क्रम निप्रक्रिया अटे अपड़े आज आईश्य समय सुत्र लखी सु तो T of 1 by 2 is equal to खबर छे सु छे अरद आईश्य समाई 0.693 जुआ के उर्थ याद राखानू 639 शु याद राखानू 639 बागया के तो प्रक्रियानों वेग अचरांग शोधु तो चलो प्रक्रियानों वेग अचरांग शोधु आनों चे तक के ने सब्जेक् 0.6993 लखी सु बागया T of 1 by 2 तो के बराबर सु तसे 0.693 बागया साइट मिनिट ने हुँ हुआ साइट मिनिट ने हुँ सेकंड मां कनवर्ट करू तो साइट थी गुणवा पड़े तो 0.693 बागया चत्री सो थसे 0.693 बागया चत्री सो थसे अन्य आपनने आंसर मरसे 1.925 गुणए दसनी माइनस चार गात स्टेकंड इन्वर्ज तो आपन मातर एक सुत्र जेपलाई करवानू अतु शुत्र आधारित दाखलो एने के वाई तो हवे आपने जो इसु रासानिक प्रक्रिया नो अथवा प्रक्रिया वेगनो तापमानो पर आधार रासानिक प्रक्रिया ना परिणामो आपनने एउ क्या छे के जेमजन तापमान मा वधारो करवा मा आवे एम प्रक्रिया वेगमा बधारो थाय चे अने जम जन तापमान मा गटाडो करवा मा आवे एम प्रक्रिया वेगमा गटाडो थाय चे मतलब नीचा तापमाने थती प्रक्रिया बहुज लामबी चाले चे ये प्रक्रिया पून थवा माटे बहुज लाम्बो समय लागया चे अने उन्चा तापमाने थती प्रक्रिया जड़त्ती प्रक्रिया पूरी थई जाये छे जे रासानीक प्रक्रियाना परिनामो चे, प्रयोगो ना परिनामो चे ए आपनने एउपं क्या चे लगभग 10 डिगरी सेंट डिगरी तापमान मा वधारों करवा मां आवे तो प्रक्रिया वेग बमनों थाई जाएछे जे प्रक्रिया एक दिवस मा पूरी थवानी हती ए अर्धा दिवस मा अत्वा जे प्रक्रिया एक कल्लाक मा पूरी थवानी हती ए अर्धो कल्लाक मा पूरी थाई जाये छे तालो आपने जो ये सू कहा छे प्रक्रिया वेग नो टापमान पर आधार मोटा भाग नी रासानी प्रक्रियाओ तापमान ना वधारा साथे प्रवेगीत थाए छे मतलब प्रक्रिया वेगमा वधारो थाए छे एक एक्जाम्पल एमने आपू छे N2O5 ना विगटन मा पदार्त ना मूर जथा नो अर्दो जथो थवा माटे लागतो समय समय लागतो तो बार मिनिट है पांच कल्लाक लागत ना विगटन नी प्रक्रिया नो अर्द आईश्य समय प्रक्रिया नो तापमान मा अजू गटाडो करू तो 0 degree centigrade तापमान ने आ प्रक्रिया पूर थवा माटे कितलो समय लागतो दस दीवस से आ प्रक्रिया पूरी थाए छे तो आज ये उधारन परती आपड़े यहू समझी शकीए कि तापमान मा वधारो करिये तो प्रक्रिया प्रक्रिया पूरी थाए छे अने जो तापमान मा गटाडो करवा मा आवे तो प्रक्रिया पूरी थाव माटे बहुज लामबो समय लागे छे एक बीजू उधारन आपई छे स्क्रीन उपड जो जो तमे पोटेंशियम परमेंगेनेट अने ओक्जलिक एसिड ना मिस्रण मा पोटेंशियम परमेंगेनेट नो रंग नीचा तापमान करता उनचा तापमाने जड़ती रंग विहिन थाए छे बाटा पोटेंशियम परमेंगेनेट अने ओक्जलिक एसिड नो जयारे आपने द्रावन लईए और एक बीजा साथे प्रक्रिया करे तो प्रक्रिया दर्मि विहिन थावा मां ओछो समय लागे छे अवे जुँआ एक तारण छे ए बद्दा याद राखवानू छे तो क्या छे के एवु जाणवां मल्यू छे के रासानिक प्रक्रिया मांटे 10 डिग्री सेंटिग्रेट तापमान नो वधारों करवा मां आवे त्यारे वेग अचरांग लगबल लगबल बमणो ठाये छे प्रक्रिया वेग केटलों थये जाए छे बम्णो जो प्रक्रिया मां 10 डिग्री सेंटिग्रेट वधारों करवा मां आवे तो जे प्रक्रिया अश्यक प्रक्रिया के संब्बं दर्षा होतों सुप्र्थम सुत्र एप्युकुक नामना रशायन्श outrage ङी आपने ताप प्रकृकृ वीच वेग वत्चे नुझ बघघ रसायन शाश्त्री वांट लेवाव से आने कौने समझायो तो आरहे नियस से समझायो जो यह आरहे नियस नो सम्मी करण सुछे आरहे नियस नो सम्मी करण मतलब प्रक्रिया वेग अन तापमान वच्चे संबन दर्शाओ तो सम्मी करण सुछे ध्यान आप जो बद्धा याद राखोनु छे k बराबर a e raise to minus ea divided by rt स्क्रीन उपर जोजो k is equal to a e raise to e ना पावर माँ minus ea divided by rt जया k सुचे friends, a छे भेग अचरांक a सुचे, a ने आपने कहिए छे आरहेनियस अवयव अथ्वा आवरुत्ती अवयव, अथ्वा पूर्वा गातांक अवयव तड़ी के ओड़क ये छे जे अलग-अलग प्रक्रिया माटे विशिष्ट अचरांक छे अलग-अलग प्रक्रिया माटे एनू मुल्य अलग-अलग होई शके आया आर् सूच है तो 11 श्टांडर थी बनता आया छे आर जे शे भायू अचरांक चे 17 एं टी ताप मानं छे अनने ईयये शूचे एये शे शक्रिया करन उर्जा यह सुच है शक्रिय करण उर्जा हावे question आवे सरा सक्रिय करण उर्जा सुच है तो सक्रिय करण उर्जा वीश्य आपने अब्यास करिए हुँ तमने समझाओ चूँ डीटेल वाइस समझाओ चूँ के सक्रिया करन हो जा को ने के वाई पहला फरी बारा फॉर्मुला आपने जोई लेशू फॉर्मुला सुच है फरी रिपीट कर सूँ और मारी साथे तमें रिपीट कर सो के बराबर ए ए रेश्टू माइनस ये उच्छन हवे तमारो ए असे कैसर आ ए मतलब सक्रियकरन उर्जा को ने के बाइ सक्रियकरन उर्जा समझाओं माटे हूँ तमने एक उधाहरन आप पूछो ए उधाहरन पहला आपडि जोई अन्य पच्छी बुकमा सुचे ना वीश्य अभ्यास करींशो हवे ए स्थानू पर तमारी पासे एक मोट्टो पत्थर छे आ पत्थर ने मारे कोई या पहाड छे आ पहाड नी पेली बाजु लई जवो छे पहाड नी पेली बाजु लई जवो छे 20 थान उपर आ पत्थर जे छे ए पत्थर ने मारे कई लई जवो छे आ 20 थान सुधी पॉचाडवो छे तो हुशू करीस आ पत्थर ने उचकीस आना उपर बर्ल लगारीस बड़ लगाडी ने दीरे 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 करी ने, आप पथर ने आ स्थान उपर लाई जैज़, मतलग पहाड नी टोच उपर लाई जैस, स्थान ने हूं शूक व सी स्थान सी स्थान उपर अगर थी हूं मात्र थोड़ और अपी शने तो पफर गगर तो गगर टो 20 तान उपर आई जयसे तो तिनम आप सक्रिय करां उर्जा को ने क्यों आए ? पत्थर ने A स्थान सी स्थान शुदि ज़िए जवा मांटे जह ज़रुरी उर्जा आप्पी पढ़े छे इस धान yol N autant प्री रिपीट करूँ मांटे जह ज़रुरी उर्जा आप्पी पढ़े छे ये उर्जा ने आप्पी छुकई मांदेश शबont to ca ब्रक्रिया जितलु जूओ छे एकली सरड़ीटे थती नती जो स्क्रीन उपर जो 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 एक फर्वस्था आवे छे ए व कष्डा माअ हाइड्रोजन अने आयोडिन वच्चे बंदनु निर्मान था तहाई छे एने कैसु आपणे मध्यवर्ती निपज अथवा मध्यवर्ती मध्यवर्थी निपज को ने के वाई मध्यवर्थी निपज मटब प्रक्रिया नी ए अवस्था जिमा प्रक्रियोको ना बंदनू टूटू प्रक्रियक ना बंदनू टूटू अने निपज ना बंदनू निर्मान थाओ एने आपड़े कैसु मद्यवर्ती अथा संक्रांती अवस्था ध्यान आप जो वर्ड्स पकड़ जो बद्धा वर्ड याद रजो आ अवस्था ने सु कैसु मद्यवर्ती अवस्था अथा संक्रांती अवस्था कोईपन प्रक्रियक आ संक्रांती अवस्था सुधी पहुच से पछीज ये निपजमा परिणम से खवर पड़ी के नहीं मैं तमने अत्यारे हाले कुदार ना प्यूँ ये पत्थर ने मारे एथी भी सुधी लए जाओ छे तो मारे याने अहीं सुधी टोच सुधी लाओ पर से आ टोच सुधी जो आई जसे तो एजीली मतलब सररता आथी जे पत्थर चे भी स्थान सुधी पहुची जसे अबर पड़ी गें तो कोईपन प्रक्रियकों जे छे एने निपज मा परिनम्बा माटे सव प्रथम एने मद्यवर्ती निपज बनावी जरूरी छे अज़ा संक्रांती अवस्ता सुधी पहुचू जरूरी छे संक्रांती अवस्ता 50 थसे, तो हाइडरोजन पन्ज तुटी जसे, अने हाइडरोजन आयोड़िन वत्ची नोँ बन्ज निर्मान थसे, अने हैचाइई हैचाइई ना मेयाणू आपण Esto मरसें तो प्रक्रियको जी छे इन संक्राउनत इवस्ता सुधी पहुचवा माथे अथ्वा मद्दिवर्ती निपज बनावब माथे જिए जरुरी ऊर्जा छे इस जरुरी ऊर्जा ने अपड़ेशो कहीशो शक्रियककर न उर्जा कहीशो meisten कोने कहा? तुम प्रक्रिया को अवस्था है ज् fail प्रक्रियाँ होब कि अउपर ग्राप उपरछ फ्रक्रिया उपर ये वक्रिया आ ये त्ली मिहाँ त्ली मिटेवल लक्रां सस्तितिटी आतली300 का नच्व स्तिति है डeilाडर सो ? दित्रा कुम THIS हाँ प्रक्रियाक फ्रक्रिया almonds Lанием आने A-C सुधी जवा माटे मतलव संक्रांती अवस्था सुधी पौचवा माटे जर्यरी उर्जाने आपणेशो कैसु सक्रियकरण उर्जा कैसु तो 8 उर्जा केटली छे तो सक्रियकरण उर्जा थे ओके आने त्या थी ये निपज मा परीण हमें छे हो अभे त्यान आप जो जे सक्रियकरन उर्जा आने सरवाड मी कर देहली और्जा कर कि ये से ये पर आसे न न यूलाए टिया और प्रक्रिया दर्मियान प्रक्रिया कोनी उर्जा केटली आती आतली आती बीजी पैनल लईशु आपने प्रक्रिया दर्मियान प्रक्रिया कोनी उर्जा केटली आतली आती आतली आती आतली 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 आतल प्रक्रिय आख्ष seminar के वाय छे, फरी जुव थोडु समझ ज़ाहीदउचु, इह जुव आर्पो अटली उर्जा येछ बिएक को नीते सक्थिति और उर्जा वत्ता न्यूनताम स्थिती न्यु त bastante प्रま्पीराड़ी धिली उर्जा, क्लियार, अने सक्रियक रूत संकेण बनेया पछी जे प्रक्रियको छी छे, ये इजीली निपज मा परिणमे छे, क्लियार थाइग्यो, ओक्के चलो, अवे थोड़ू वाची लिए आपने सुक्या अमागे छे डायाग्राम, तू कव्यू छे के आरहेनियस प् अने पछी तूटी जाये छे, अने हाइड्रोजन आयोडाइड ना बे अनु बनावे छे, तो अवे जुवा बद्धा स्टूडन्ट से याद राखवानू छे, कि सक्रियकरन उर्जा क्वोने केवाई छे, तो आ मद्यवर्ती निपज, मद्यवर्ती निपज, अथा संकिन सीनी रचला माटे जरूरी उर्जाने आपणे सु कैसु सक्रियकरन उर्जा, प्रक्रियोको ज्यारे मद्यवर्ती निपज बनावे छे, तो मद्यवर्ती सक्रिय संकिन बनावे छे, ए बनवा माटे जरूरी उर्जा छे, अने आपणे सु कैसु सक्रियकरन उर्जा, क् आपमार मां ज्यारे वधारो करवा मां आवे त्यार प्रक्रियक ना अणोनी वर्थरुक मां सुवी फेर फार थाय चे अनि गतियुर्जा केवर्थे बढ़लाए छे ये दर्षा तु सम्मी करण ये दर्षा तो संबन्ध सव प्रथं बोल्ड अणे मैक्सवेल बतायो तो अपड़ ओलिवंस ना फीवत चर्टो ना भणी होता नथी ओई पन एक अनोनी वर्तवनुक समझवा गश्किल छे सवप्रतम गुडविंग बोल्ट्जमेन अने जैंस क्लार्क मैक्सवेल तामारे बे वड़ से याद राखवाना छे बोल्ट्जमेन अने मैकसवेल नो वक्र एमने अनोनी वर्तवनुक दर्शावा माटे एक डायाग्राम बताओ, एक आलेक बताओ, तो सवप्रतम हुँ तमने आ आलेक समझाओ छू, जू, अहिया सू बताओ छे, अनुओनो अंच विरुद्ध गति उर्जा, मतलव किटला अनुओनी गति उर्जा, किटली हसे ये दर्शावतू सम्ही करण छे, जू, अहिया अनुओनी गति उर्जा सवथी ओछी छे, अनुओने आ बाजू आपने जो वक्र बताई है, ये तो आ बाग सू बताओ छे, एवा अनुओनो जत्थो, कि जेनी गति उर्जा महत्तम छे, सवथी वदारे गति उर्जा, आ अनुओनी छे, अनुओनी जे वच्चे नो हवे सर अमने आमा खबर ना पड़ी, कोई वीजो एक्जाम्पल डाखलो बताईन समझाओ, जो हूँ तमने एक एक्जाम्पल आपो, तमारों क्लास छे, अने क्लास मा मतलब मानो के 50 विद्ध्यार्थी हो छे, अने केमेश्ट्री ना मार्क्स तमने आपवा मावे छे, तो 30fen वधारे हो है, मतलब 95, 90 Marks अप हो है, इवाँ विद्ध्यार्थीहोंनी संखिया बउछी होहाचे, 50- 70 विद्ध्यार्थी होहाचे, kiddh अगराफ खबर बड़ीं गयी, हाइएँ आँ इस बतावे छें एवा अणू ओं जेनी गतियुर्जा यातो महत्तम छे या नियुनतम छे या नियुनतम छे अनु एवा अणू के जेनी गतियुर्जा एवरेज छे बहुँ वधारे नहीं બહુ ઉછી નઈ niezસી નિ સંખ્યા સોથિ વધારે હોએ Erે ઴હૈ एवा અનોनी સंख्या સુથी वधारे होए छे લेर छे? हवे જો આ સુ કે છે जે આપ्मान માં વधारो કर्वा માં આવે करवा मां आवे त्यारे आ अणुओनी संख्या मां वधारो थाए छे के नहीं ए जो इए आपड़े कि जो शुक्या छे ध्यान आप जो गति उर्जा ए अणुओन अंश एनी डिवाइड बाइ एन्टी विरुद गति उर्जा ना आलेक पर्थी गति उर्जा नू वित्रण वर्णवी शकाय छे यहां एनी सुच है जो एनी सुच है तो ए उर्जा धरावता अणुओनी संख्या आणी सुच है ई उर्जा धरावता अणुओनी संख्या अन्टी सुच है तो कूल अणूओनी संख्या यहां आपणें खएछे स्क्रीन वॉपर जो एनी डिवाइड बाइ एन्टी કુલ અનોઓ માંથી 100 અનોઓ માથી 60 અનોઓ ની ઉરજા જે છે એ e જેટલી છે , ફરી રીપેટ કવરૂં છું આવે છે ત્યારે વક્રમાનું મહતમ સ્થાન અને વક્ર વધૂ પહળો ઠાય છે અને વક્ર વધૂ પહળો થાય છે અને मुँँ बोल युह एहमें लगबग तमने के खबर नहीं पड़ी हो आपने जु आवह सु किया छे आपने आपने घ्लम से आपने एक डाहाऑग्राम आपने आपने प्लापने आपने अचे अनुनoben नी उर्जा भतावे चे चे अनुनobenी उर्जा बतावे छे अणों नी उर्जा सक्रियकरन उर्जा जिटली थाए ये तो आपणे हालत बढ़े ने कि सक्रियकरन उर्जा पछी जे प्रक्रियक छे निपज मा परिणा में छे अन सक्रियकरन उर्जा को ने कहिए छे तो प्रक्रियकों ने मध्यवर्ती निपज अथास मध्यवर्ती सक्रिय संकीन बन्दवा मांटे जी उर्जा नी जरुर पड़े चैंडी उर्जा न्याम अपने इसू कईएigram defer सक्रीए करन उर्जा धरावत अनु जथत्थो चैंस जुंब मैं स्क्रीण उपर बतायों ठापनुचिंस तापमान मा वहदा हो तापमान सेंटिग्रेट तापमान मा वधारो करीज, त्यारे सु तसे, अनुनी गति उर्जा मा वधारो थासे, ये तो common knowledge छे, जेम जेम तापमान मा वधारो करवा मा आवे, त्यारे अनुनी गति उर्जा मा वधारो थासे, त्यारे आजे डायाग्राम जे आजे ग्राप छे, ये करवा मां आवे त्यारी अनुनी गति उर्जा मां वधारो थाए छे अनुनी गति उर्जा मां वधारो थावाना कारणे एवा अनुन जेनी गति उर्जा सक्रिय करन उर्जा करता ओची एती M ની ઉડજા પણ વધી જાએ છે ની સક્રીએ કરણ ઉડજા કરતા વધી જાએ છે જેના કરણે આજે વક્ર છે એ વક્ર સું થાય જે પોળો થાય છે વક્ર પોળો થાવાનો મટલબ સું થાય જેની ગતી ઉરજા સક્ર્યા કરતાય છે તો દ્યાના પ્યાનો બતાયુ જેન દ્યાના વધારો કરવા માયો એનો ની સંખ્યા વધવા લાગી જો આટલા આનો થાયા કેટલા થાયા જેમની પ્રક્રયા વેગમાં વધારો થાય છે પ્રક્રયા વેગ બમણો થાય જાય છે કારણ કારણ કે સક્રયકરણ કે સંભાવેતા એક હોવી જોઈએ માક્સ્વલ બલ્જમેન ભીતરણ વક્ર પર ઈએનું સ્થાન ચિહનિત કરું છે એએ મટલબ સક્રીએકરણ ઉરજા સક્રણ ઉરજા એના આગરના જે અનું છે એમની ઉરજા સક્રીએકરણ ઉરજા કરતા આઓરે વધારે આશએમ વધાર્તા અનું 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 ંશવદે છે હેંરાજ જેમજ્યમ તાપમાનમાં વધારો કર્તા વધારે ઉર્જા ધરાવતા અનું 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 ંશ બમણો થાય છે ઔપડીકે 10 ડિગ્રી સંખ્યમાં માં વધારો કર્તા એવા અનું નું નું સંખ્યા માં વધારો થાય છે મટલું બમણો થાય છે જે અનું નું માં વધાર્તા પ્રક્ર્યાનો વેગ લગ્બગ બમણો થાય છે કલીર છે ઓકે હવે જોઓ આરેન્યે સમિકરણ આપણ હોનો અંશ દર્શાવે છે હવે જોઓ આરેનેને સમિકરણ સોઓ હથું આરેને સમિકરણ કે બરાબર આર્ત્ય અવાયવ ઇન્ટુ એનેશ્ટુ માઈન્સ ઈએ બાય આરેટી આવુ થાય આવે બંને બાજુ લોગ લઈએ બંને બાજુ લોગ લઈએ તો થોથાશે લોગ કે બરાબર જો આપણ ને ખહબર છે લોગમાં આરી તે લખી શકું ધ્યનાભ જો લોગ એ બત્તા લોગ મની આપણને એક પ્રોપટી ખબર છે કે આના ઉપર કોઈ ગાત લોગી લોગી સુથાય 1 એક થાય તો આપણને સુત્ર આવું મળે લોગ એ ભત્તા મતલે પલોસ માઈનસ માઈનસ લોગ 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 એનસ માઈનસ ઈએ બાઈ આર્ટી તો જોં હીં આપણનેક સુત્ર આપીં છે સાના બરાબર છે લોગ કે બરાબર છે લોગ કે બરાબર લોગ કે બરાબર લોગ એ માઈનસ ઈએ બાઈ આર્ટી લોગ ને લોગ બેજ ટે આવસ્તો તમને ખબર હવી જુગે ગણી વેકે રીપટ કરે લી છે આપણે તો આહીં આપણને સેમ તો વાઈ બરાબર સું તો જો એલેણ કે વાઈ બરાબર સું તો જો એલેણ કે વીરુદ 1 બાઈ તી નો આલે આપણે અન જી બરાબર સું તાય જો એલેણ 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 એ આન્એલેણ એલેણ એલેણ સું છે આંતર છેદ y અક્શુપર નો અંતર છેદ c બરાબર સુત અસે ln a કલીર છે ઓઈ ડાઉટ ને ખબર પડી ગે તો આજ આલેક આપણને યાં બતાયું છે y અક્શી સુપર નો આંતર છે ln a છે અને ડાળ સુછે માઈન્સ ea બાઈ r t પ્લસ ln a આ સુત્ર સુછે તો આરેને સમીકરણ ની બંને બાજું આપણે લોગ લઈએ ને સું મળા છે k1 તો એના માટે એના સુત્ર મળું છે આપણને સમીકરણ એક સ્રીન ઉપર જોજો તો એના ક્રાબર માઇનાસ્ એમાજ્ત્ર એનાજ માંતી સ્મીકરણ એકને બाद કરતા મટલીઝ એનાજ એનેમાજ એન્ય નिकड़ी શું નહીય નથું નાયુટીં आ माइनस औने आ माइनस प्लस थाई जैसे मतलब प्लस वारा टम ने हूं आगर लए दो तो आरी ते लखी शकाए कि ए ये बाई आर टी वन माइनस ए ये बाई आर टी टो ख्लियर छे ओके अने आपणने खबर चे जो लोग माँ बाद बाकी होई तो भागाकार थाई मतलब ध्यान आप जो ln k2 divided by k1 थाई जासे सुथ जासे ln k2 divided by k1 थाई जासे क्लियर छे ओके अगर जो असु करिए बनने माथी ये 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 कॉमन छे आर वायू अचरांग कॉमन छे आने कॉमन लई ले लिए तो सुथ जो ln k2 divided by k1 बराबर ea कॉमन आई जासे डिवाइड बाई आर अन्दर सुत्र मारत से 1 अपों t1 माइनस का डिवाइड श्चे ये जुदा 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 तुदा जुदा ता वेग अचरांग को बनेशे इन दरीशावत तों सुत्र ला चै बदध यात राख्यानों आए ली लो टिवाइड बाई का रिना को हो टेल गयों आब 2.303 log k2 divided by k1 is equal to ea by r 1 divided by t1 minus 1 divided by t2 अन्या 2.303 ने हुँ डिवाइड कर दो तो final formula आपड़ो आओ बने कि लोग k2 divided by k1 is equal to ea divided by 2.303 r आनो LCM लेओ है तो लई शको आरिते करी शको के t2 minus t1 divided by t1 t2 आज ये सुत्र आपनने मर्यू छे फ्रेंड्स आज ये सुत्र मर्यू छे ए जुदा जुदा वेग अचरांके जुदा जुदा तापमान वच्चेनों संबंध दर्शाओ दो सुत्र चे जे बद्धा याद राखवानू छे ओके जो फाइनल आपनने आरिते सुत्र मर्यू छे लोग k2 divided by k1 लोग k2 divided by k1 is equal to ea divided by 2.303 r t2 minus t1 divided by t1 into t2 क्लियर छे फाव से बद्धा ने याद राखवानू छे फरी रिपीट करूछे लोग k2 divided by k1 is equal to ea divided by 2.303 r t2 t1 अपन t2 minus t1 अपन t1 t2 क्लियर बद्धा याद राखवानू छे जोईले वानुछे चलत अवए आपनेस जोЇसू रासानिक प्रक्रियाना व्यगू पर उद्धिपक नी असर अवेज है उद्धिपक नी असर छे अथवा उद्धिपक रासानिक प्रक्रियामां prag ScrICE कळां लेतो नथी प्रकरिया ना वेगमा वधारों करे से ःवा प्दार्त ने अप्ड़ी तो अ मिलेशें तो अने एं नावीशें डिटेल वाइज अभ्यास करिए क्या उद्धिपक प्रक्रिया न्हां वेगमा केविर्ते वधारों प्रक्रिया पची उद्धिपक जी अतो एजितिज आपने पाचो मले छे अने उद्धिपक ना प्रमाण मा कोई फरक परतो नती चलो अब्भ्यास करिए उद्धिपक सु क्या चे जुओ तो उद्धिपक एवो पदार छे आहियां आपने एक व्याख्या आपी छे आहियां उद्धिपक नी व्याख्या आपी छे तो क्या चे को उद्धिपक एवो पदार छे जे पोता नामा काईमी रासानिक फेर पार पामया वगर प्रक्रिया नो वेग वधारे छे मतलब प्रक्रिया पहला उद्धिपक जे हतो एनो एज उद्धिपक आपने पाचर थी माले छे मतलब यह था कि मैंगेनिच डायोकसाइड ने आपने उद्धिपक तरीके ओपियोग माली देलो तो प्रक्रिया पूर्ण थाया पछी मैंगेनिक डायोकसाइड MnO2 ना स्वरूप मा जापणने मले छे मतलब एना रासानिक बंधारन मा कोई फरक पड़तो नथी प्लस मा एना दलमा पन कोई फरक पड़तो नथी एना बहुत्तिक तता रासानिक गुंदर मों जे हताए एजिटीज रहा छे एननेज आपड़े सू कहिए छे उद्धिपक अहिया एक उदाहरान आपिऊ छे के मैंगेनिक डायोकसाइड नीचे नी प्रक्रिया ना वेग मा नौध पात्र वधारो करे छे प्रक्रिया ना वेगमा वधारो करतो हुए जो कोई पदार्थ प्रक्रिया ना वेगमा वधारो करतो हुए जो कोई पदार्थ प्रक्रिया ना वेगमा वधारो नथी करतो आने प्रक्रिया ना वेगमा गटाडो करे छे तो आने आपने उद्धिपक न थी कहता एने आपने निरोधक कहिए छे उद्धिपक नू कारिया मद्यवर्ती संकिन सिध्धांत आपने भणया एना उपर थी आपने उद्धिपक नू कारिया समझावी शकिये चे जे मद्यवर्ती संकिन माँ परिणा में छे आने ख्षणिक अस्तित्तो होई छे आने विगटन पामी ने निपजो तथा उद्धिपक आपे छे सू भाइ छे मानोзя तो उद्धिपक काम की विरते करें छे घुन तम ने समझावी जो सूछे ॐँ आक एक लगो छो N2 प्लस H2 गिव्स NH3 आ बॉन हेबर प्रक्रिया छे आपने खबर छे प्रक्रिया राशानी प्रक्रिया ना आपड़े संतोरित कर देए तरहां दूना छो थाई जैसे क्लियर चे अहीं आपड़े जे उद्धिपक उप्योग मा लईए छे Fe मतलब आयन थ्यान आपड़े आछे आयन उद्धिपक नी सपाटी पर प्रक्रियों को मतलब N2 आ रिते अने H2 पहला तो जमा थता होई छे पहला सुथाता चे N2 आने H2 उद्धिपक नी सपाटी पर जमा थाई छे उद्धिपक सु करे छे एक सरफेस प्रवाइड करे छे सपाटी प्रक्रियों को नी प्रक्रिया करवा माते आ प्रक्रियाको N2 औने H2 ना बंद यहां तूटे छे औने NH ना बंदुनू निर्मान थाए छे अने ज्यारे आ प्रक्रियाको उद्धिपक नी सपाटी थी दूर जाये छे इटले सू मले छे यहां NH3 आ प्रक्रियाको फटाफटे इक विजहां प्रक्रिया करें निपज मा परिणामे छे खबर पड़ीगे उद्धिपक क्ये विर्थे काम करें छे जो अपणने Eckh aft आपयोहचै्छै आप्रकाननों आलेक जे चेे आपण आगर पण जोरी चुग्याँचै जो आईयासुचै स्थित् उर्जा आईयां क्रक्िछे प्रक्रियाक आपण संक्रान्ती ओवस्था मासळी संक्रीय करन फ 선택 करन करन शिक्काँबं प्रक्रियक माटे एक एवो वैकल्पिक मार्ग पसंद करे छे जे माँ एनी सक्रियकरन उर्जा मां गटाड़ो थाए मतलब भधुपर्तियाने उर्जा आपपानी जरूर पड़े नई ओछी उर्जा आपपाथी पन निपज माँ परिणमे अथ्वा तो समध्यवर्ति संकिन बनी जाए तो करे जो उद्धिपक वगर जो अंडर डाग्राम मा पन लगुँछ उद्धिपक वगर सक्रियकरन मां घटाड़ो थो उद्धिपक सु काम करे छे प्रक्रियकों ने एक नवो वैकल्पिक मार्ग पुरो पाड़े छे कि जेमा एने ओछी उर्जानी जरूर पड़े छे संक्रांति अथ्वा मध्यवर्ति निपज बनवा माटे अने निपज फटा फट आपन ने माट ओछा सम प्रक्रियक ने आ डीव इंदू सुधी जावा माटे नवो अल्टरनेटिव पाड़े वैकल्पिक मार्ग छे स्तिया सुधी जावा माटे मानों के पांच मिनिट नो समय लागे छे तो यह प्रक्रियानों समय गाळों सु थाई गयो घटी गयो निपज बनवा मात खवर मानवा मा आवे छे के उद्धी पक वैकल्पिक प्रक्रिया मार गत्वा प्रक्रिया विधी पूरी पाड़े छे जे मां सक्रियकरण उर्जा नो घटालों थाई छे सक्रियकरण उर्जा नो घटी जाए छे हाला जापड़े जोई एति स्थिती उर्जा अंत्रायने घटाड प्रक्रिया एटली जड़पी थाई जाए और पड़ी के के नहीं होक्य चुद वीजू सुखै छे आपन ने उद्धिपक तो सूर काम करा छे एक एक वातावरन प्रक्रियाकों ने एऊवू प्रक्रियाकों ने टोई प्रकियाक माल प्रक्रिया ने गिप्स उर्जया माना फेरफार करतो aç नथी मतलब ईभी प्रक्रिया ना गिफ्स औरद धार तो नति ओके ते मात्र स्वयंस्पूरित प्रक्रियाने उद्धिपित करे छे, परन्तु बिन स्वयंस्पूरित प्रक्रियाने उद्धिपित करतो नथी M पन जानवां मड़िऊ छे कि प्रक्रियानों संतुलन अचरांग पन बढ़लातो नथी उद्धिपक्नों उपयोग करवाना कारणे प्रक्रियानों संतुलन अचरांग मां कोई फरक पड़तो नथी जी होए छे ए एएज़टीज रहे छे पलंतु संतुलन प्राप्त करवानों समय गाळो घटे छे मतलब समय जड़पी थाई जाए छे फटाफट प्रक्रिया पूरी थाई जाए छे ते पूरोगामी तथा प्रतिगामी बन्ने प्रक्रियाने सर्खी मात्रामा उद्धिपत करे छे अने तेथी ते सर्खोज रहे छे पन वहला मेडवी शकाय शे पूरोगामी प्रक्रिया औने प्रति प्रक्रिया बन्ने बाजू प्रक्रियाने उदधित करे शे एंऴ ना संतुर नचरांग मां कोई फेरफार थतो नथी अबर पड़ी गई उद्धिपक ना कारणे प्रक्रिया वेग मां केविर्थे वधारो थाए छे सिंपल सिंपल वस्तों याद राख वाने उद्धिपक सू काम करें चैं उद्धिपक एक नवो अल्टरनेटिव मतलब नवो वहिकलपिग मार्ग आपये छे प्रक्रिया कोने जियorage प्रक्रिय Åक नी शंक्रिया करन उर्ज हमां गटाणो कर Joint प्रक्रिया बेग मां बधारों करें चे अन प्रक्रिया ना समय गाड़ा मां गटाड़ों करें चे लेर खोके चलो आणे हवे फ्रेंस आपडे जोईसु रासानिक प्रक्रियानों संगात सिद्धान। प्रक्रियको जे छे निपजमा परिनमे चे ये आ थियरी आपनने कया छे। एवो जरूरी न थी के दरेक प्रक्रियको एक बिजा साथे बेगा मरीने निपजमा कर्णवर्ड थाए था परिणमे चे अमुक प्रक्रियको के जेनी अथरामन चोक्कस विन्यास साथे चोक्कस विन्यास साथे माट चोक्कस दिशामा अथरामन थाए अंचोक्कस उर्जा साथे अथरामन थाय तोज ए प्रक्रियको जी छे निपजमा परिणामे छे नई तो बधाज प्रक्रियको निपजमा परिणाम ता न थी एवु आपण नया सिद्धान्त केह छे लियर छे जो यह सुके आमागे छे थोड़ु थोड़ु लखेलू सुचे रासाइनिक प्रक्रियानो संगात सिध्धांद आरहेन यसनु स्थमीकरण गणा विशार संजोगों मा लागुपडी शकाए छे परंतु संगात सिध्धांद कोने आपेलो याद राखोनो मैक्स टॉट्स अने विलियम लुईस से आपेलो विक्सावेलो ते प्रक्रियानी उर्जिय उर्जिय मतले प्रक्रियानी उर्जा गती उर्जा केटली छे प्रक्रियानी उर्जिय अने क्रिया विदिय बाबतोंने वधारे गहनता पुर्वक समझावे छे ते वायोनी गती उर्जा पर आधारित छे आ सिद्धान्थ प्रमाने जो आ सिद्धान्थ सु केचे? आ याद राखवानुँझे MCQ मां गणी वक़ते पुछी शका छे संगात सिद्धान्थ प्रमाने प्रक्रियक अनुओने सु समझे छे? सखत गोडा तरीके समझे छे, अनुओं सुषके सखत गोडा, ओला गोडा नहीं, अनुओं ने सखत गोडा तरीके समझे छे, अने प्रक्रिया ने अनुओं अथडाए, त्यारेज थाए छे एउगु किया छे, बराबर प्रक्रिया को एक बिज़ा सते अथडा से, पछी जे निपजमा परिणाम से यूँ के छे, अच्छा, आ व्याख्या बजाए याद राखवानी छे, शानी व्याख्या छे, संगात आवरुत्ती नी व्याख्या छे, संगात आवरुत्ती नी व्याख्या, प्रक्रिया मिस्रन्ना, प्रती सेकंड, प्रती एकम कदे, संगात नी संख संख्या ने संघात आबुरुत्ति कहे छे मतलब यहनों यो थव के एक सेकंड मां हुँ एक सेकंड लो एक सेकंड मां एक कम कदी मतलब एक कम कदी तले आपने ले ले लिए एक सेंटीमीटर क्यूब एक सेकंड मां एक सेंटीमीटर क्यूब मां रहे ला अमां कितली अथरामन करे छे अने अपने शु कहें संघात आबुरुत्ति कहें छे एक सेकंड मां एक सेंटीमिटर क्यूब जे कद छे एमां रहेला अनो किटली संख्या मां मनला कितली अथरामन करें चें आपने संगात आवरुत्ती और संगात आवरुत्ती ने बडे दर्शावी शक्ये ुशे जो अहीया इमने प्रक्रिया लीदी श्यकों कारण चें तो विएगब बराबर ZAB E raise to minus EA by RT आ समीकरन शाना जेओ छे आ समीकरन फ्रेंट्स आरहे निया समीकरन जेओ छे K बराबर A into E raise to minus EA by RT क्लियर छे अमाँ E raise to EA by RT तो सेम छे पन A नी जग्या कौने लई ली दी छे ZAB तो संगात सिद्धान मा याद राखवानू A कौना जेओ छे ZAB ZAB कौने कहिए छे संगात आवरुत्ती ने कहिए छे संगात आवरुत्ती मतलब A और B बच्चे नी अथरामन ने ZAB सू छे तो प्रक्रियको A और B नी सू छे संगात आवरुत्ती एकम समयमा किटली अथरामन करे छे अने E raise to minus EA by RT EA करता वधारे मतलब सक्रियकोरण उर्जा करता वधारे के ओछी उर्जा धरावता अनोनो अन्स छे सू EA सू E raise to minus EA by RT ए सक्रियकोरण उर्जा करता ओच आक है वदू उर्जा धरावता अनोनो जत्थो छे संगात सिद्धन समझवा माटे हूं कर्णा च यहें अनसी कर्वान हुआचए चार खुणा हुआच स्रकल गोर कुंडडा हुआच अने एमा दर्य कुकडी ना आपड़े श्ट्राइकर थी मारवानी होयचे ने कुंडालामा पाडवानी होयचे या सिंपल गेम होयचे मारे सु करूँचे ध्यान आप जो स्क्रीन उपर जो आजे रेड कुकडी छे एने मारे आजे सरकल छे एनी अंदर पाडवी छे अने आसुचे श्ट्राइकर के जिना थी आपड़े मारी ये छे आज ट्राइकर थी मारे जो आस रेड कलन ने मलाल कलन ने कुकडी ने आ सरकल मा बतलो एक नंबर ना सरकल मा पाडवी छे तो मारे चौकस खूणा साथे येने मारवी पर से अने चौकस एनूँ एक खूणा उपर वहां अथ्धरा मन करीज तोज तोज आजे रेड कुकडी वाइट मां पड़ से जिनने केरम रम्यों से यहने खबर से बराबने अवे क्विश्चन मारो एछे कि जो उस चोक्कस खुणास आ थे अच्छा चोक्कस निशाना थी हूं यहने मारीस तो यह राउंड मां मतलब सरकल मां पड़ी जैसे ना एक बीजी वस्तु पन जो इसे सू जो राणी ने तमारे जो सरकल मा पाड़ू छे तो बेवस्तु जो इसे एक तो चोक्कस निशानों मतलब चोक्कस दीक विन्यास अने बीजी वस्तु चोक्कस गती उर्जा एनी चोक्कस गती उर्जा आसे तो ज एस सरकल मा पड़ से लियर थाई ग्यू अच्छा तो हवे तमें संगात सिद्धान सारी ते समझी शक्षो जो नीचे सू लख्यू छे आनुकारण एह होई शक्ये के अनुओना बधाज संगात निपजनु निर्मान करता नथी मटला बदीज कुक्डी ने तमें मारो औने सरकल मा पड़े यू जरूरी न थी क्यारे पड़से एक चोक्कस निशाना साथे औने चोक्कस गती उर्जा मा तमें कुकडी ने मार सो तो जे कुकडी सरकल मा मटलाब वर्तुर मा पड़से એવા સંગાત કે જેમાં અણુવો પૂર્તી ગતી ઊરજા જૂ આયું પૂર્તી ગતી ઉર્તી ઉર્જા સાથે और योग्यतिक विन्या साथे अथ डाय छे त्यारे संगात पामे छे त्यारे जे प्रक्रियको निपज मा परिणमे छे प्रक्रिया करती स्पीसीज बच्चे ना बन्धनु टूटू प्रक्रियको ना बन्धनु तूटू अझे नवा बन्धनों रचावू अने निपज नू बनवो अनुकुण बने छे एने आपणे सू कहिए छे असरकारक संगात धरेक वख़ते प्रक्रियाको संगात पामीने निपज आपता न थी पन एमनी बच्चे नू जे संगात छे के ओ हो जी असरकारक योग्य दीक विन्यास साथे अने योग्य गती उर्जा थी योग्य दीक विन्यास साथे अने योग्य गती उर्जा वाला प्रक्रियाको एक विजास साथे अथराए छे प्रक्रियको निपजमा परिणमे छे अने एनेज आपने सु कहिए छे असरकारक संगात क्लियर था ही गे बात अवे अवे लगबग बद्धाने खबर पड़ी गई है बुखमा जो एक एकजांफल आपने चे कैंद्रानोरागी प्रक्रियक केंद्रानोर negro- यह ज्यारे हुमलो करें छे त्यारे सो बने चे CH3OH अने BR- बने छे जो आई यह आ प्रक्रिया जो तमे भण्या होए तो आने SN2 प्रक्रिया क्या चे पन जो तमने खबर नथी SN2 प्रक्रिया सो चे तो आपने यह थोड़ू समझी लेए जो आई यहां CH3BR आपेच दूओ आसो चे CH3 स्क्रीन उपर जो जो आसो चे CH3 अने BR आपेच चे अई यहां BR चे वद्धू विद्धित रून परमानु चे मतलब आन जैसे आन्शिक धन विजबार आई जैसे हवे जुओ जो OH- आ दिशा साथे ब्रोमो मिध्यानु पर जो अथड़ामन करसे अथवा हुमलो करसे तो सू थासे आ ओएच माइनस रून विजबारी स्पिसिस चे आ बीयार माइनस पन रून विजबारी स्पिसिस चे एक बिजान आओ हसे तो OH- आने BR-2 थसे अपाकर्शन मतलब प्रक्रिया थसे नहीं और प्रक्रियक जी छे निपजमा परिणम से नहीं पन ध्यान आपो जो OH- 85 थी हुमलो करसे तो पाचरती हुमलो करसे तो आने BR- नड़से नहीं मतलब रून विजबारी स्पिसिद नड़से नहीं पा जो सेम वस्तु आपने यहां आपी चे स्क्रीन उपर जो जो अयोग्य दीख मिन्यास जो OH-BR- नी सामे थी जसे तो माइनस माइनस रून विजबार रून विजबार वच्चे सु थासे अपा करशन निपज मरती नती पन जो आज OH- 85 थी द्याना पाचरती हुमलो करसे तो माइनस OH- जे छे ए C प्लस साथे जोडासे और यहां थी BR- छूटो पड़ी जसे आने आपनने सु मर से मिथे नौल मत मतलब सु हो जुए असरकारक संगात हो जुए योग्य दीक विन्यास अने योग्य गती उर्जा साथे अचरामन थाए तोज प्रक्रियकों निपज माँ परिणा में अवे आपनने सु आप्यु छे B बाची ले ये सु कयू छे प्रक्रियक अनू अनू योग्य दीक विन्यास बंधनी रचना तरप दोरे छे जियारे अयोग्य दीक विन्यास तेमने पाछा धल एक ठकेले छे निपज बनती नथी असरकारक संगात ने समझवा माटे एक विजो अवयव दाखल करवा माँ आवे छे जिने केवाँ छे P P सुछे संभाव्यता संभाव्यता मतलब संभावना most probably मतलब maximum किटला अनू एक विजा साथे असरकारक संगात बतावे छे एनी संभावना एने सु कहिये छे आपने P संभाव्यता अवयव कहिसु ते हकीकत नू समाविश करे छे के संगात मा अनू योग्यरीते दिकविन्यास थायेला होवा जोईए त्यारे जे आरहेनियस समी करण छे ये हवे एक नवु स्वरूप धारण करे छे के वेग बराबर P नवु सु दाखल थाव P, P सुछे संभाव्यता अवयव P इन्टू ZAB, ZAB सुछे संगात आवरुत्ती E रेश्टू माइनस EA आरटी थासे आम संगात सिद्धांत मा सक्रिय करण उर्जा अने अनू अनू दिक विन्यास बन्ने साथे मरीने असरकारत संगात माटेनू अभिलक्षन छे अने तेथी रासानिक प्रक्रियानों वेग नक आहे चिक विन्यास पणि ए era शंगात सिद्धांत नियमुक ड्रवबक छे शंगात सिद्धांत नियमुक फ़त जब शारत छे मरीने संगात शिद्धांत मात्र सखत गोडा औरिके गणे अने तेनी सrun आवगणे अनुओ शाना बनेला चे प्रोटोन निट्रोन एनी सर रचना के वी छे ए बधी वस्तुने अव गणे छे अने सु क्या छे कि जी अनुओ अथवा पर्माणों जे सखत गोडा चे तो अहीं आपने फोर्च चेप्टर कंप्रीट करिये छे जिनों नाम चे रासानिक गतिकी याना MCQ नी प्रिपरेशन पन करवाना ची ये तो जोडायला रहाओ एपक्स एकेडेमिस हाथी थैंक्यू वेरी मेट्च